हेलो बच्चों बच्चों करते हैं हम क्लास फोर की वर्कशीट नंबर पंद्रह। इसमें लेते हैं हम विषय सामाजिक अध्ययन, जिसका पार्ट नंबर छः है bharat ke pathari bhaag। तो चलिए करते हैं हम इसके प्रश्नोत्तर। प्रश्न एक, प्यारे बच्चों, पठार पहाड़ों की अपेक्षा कम ऊंचे उठे हुए भूभाग होते हैं। इसकी सतह चपटी और सपाट होती है, जैसे मालवा का पठार, छोटा नागपुर का पठार आदि। अब नीचे दिए गए रिक्त स्थानों को अपने परिवार के सदस्यों की सहायता से भरो। पहला, पठारी क्षेत्र सबसे पुराना पृथ्वी का भाग है। दूसरा, पठार कम उपजाऊ भाग है। तीसरा, भोपाल मालवा का पठार पर स्थित है। चौथा, कगार पठार का किनारा होता है। प्रश्न नंबर दो, इस वर्ग पहेली में पठार से संबंधित कुछ शब्द छुपे हुए हैं। नीचे दिए गए निर्देशों की मदद से इन शब्दों को खोजो। संकेत दे रखे हैं ऊपर से नीचे की ओर। पहला है पठार का किनारा, इसको हम कहते हैं कगार। और दूसरा है जो लोग जंगल में रहते हैं उन्हें हम कहते हैं आदिवासी। इन दोनों को ही हमने लाल रंग के बॉक्स में दर्शा दिया है। अब करते हैं बाएं से दाईं ओर। पहला, जिस जगह से खनिज निकाले जाते हैं उसे हम कहते हैं खान। दूसरा, कगार से निकाले गए पत्थरों के टुकड़े, इन्हें हम कहते हैं अलंगा। इन दोनों को ही हमने बैंगनी रंग के खानों से बना दिया है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर तीन, इन प्रश्नों के बारे में सोचो और उत्तर लिखें। पहला, पठार में कौन सा खजाना छिपा होता है? उत्तर है, पठार में खनिज पदार्थ जैसे लोहा, कोयला आदि छिपे होते हैं और इन्हीं को खजाना कहा जाता है क्योंकि इनसे हमें बहुत सारे चीज़ें बनाने में मदद मिलती है। सेकंड पार्ट, पठार की भूमि कम उपजाऊ क्यों होती है? सोचो और लिखो। इसका उत्तर है, पठार में खनिज पदार्थों की उपस्थिति और जल की कमी होने के कारण भूमि कम उपजाऊ होती है। तीसरा, दिल्ली से भोपाल अधिक ऊंचाई पर अवस्थित है, क्यों? उत्तर है, दिल्ली मैदानी इलाके में है और भोपाल मालवा के पठार। को देखते हैं एक क्रियाकलाप। आप जान गए हैं कि पर्वत से पठार कम ऊंचाई पर और पठार से कम ऊंचाई पर मैदानी क्षेत्र पाए जाते हैं। इन तीनों के चित्र बनाएं और रंग भरें। तो बच्चों, यहाँ पर हम पर्वत, पठार और मैदान, इन तीनों के चित्र दिखा रहे हैं आपको। आप अपनी कॉपी में इनको बना करके रंग भर सकते हैं। तो बच्चों, ये हमने वर्कशीट कंप्लीट कर ली है। आप और भी उत्तरों के लिए बने रहें हमारे चैनल Padho India पर। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।